Hello friends, I am Nalini Tyagi and today we are going to finish exercise 3.3। Last lecture में हम लोगों ने 3.3 का क्वेश्चन नंबर 1 ख़त्म किया था। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 2 में कह रहा है सॉल्व, आपको ये दो इक्वेशंस गिवन है, ठीक है। ये दोनों इक्वेशन आपको गिवन है 2x plus 3y is equals to 11 and 2x minus 4y is equals to minus 24। आपको इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करना है and then you have to find the value of m where y is equals to mx plus 3। तो y is equals to mx plus 3 आप कैसे सॉल्व कर सकते हो? पहले आपके पास y की वैल्यू होनी चाहिए और दूसरा आपके पास x की वैल्यू होनी चाहिए। जब आपके पास y और x की वैल्यू आ जाएंगी तो आप m की वैल्यू उसमें से फाइंड आउट कर लोगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में किया था वैसे ही करेंगे, सिंपल है। इनमें से किसी एक वेरिएबल की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। इसकी कर लेते हैं, ये इक्वेशन 1, ये इक्वेशन 2 सॉल्व करेंगे। सॉल्विंग इक्वेशन 1 सॉल्व कर लेते हैं। तो 2x is equals to 11 minus 3y, that is x is equals to 11 minus 3y upon 2। Now put it in equation 1, तो हमने सॉल्व की थी, put it in equation 2। 1 को तो सॉल्व किया था तो 1 में तो रख नहीं सकते, तो किस में पुट करेंगे? 2 में। यहाँ पे पुट करेंगे 2 into 11 minus 3y upon 2 minus 4y is equals to minus 24। I think clear होगा। 2 से 2 कैंसिल, सॉल्व करेंगे 11 minus 3y minus 4y is equals to minus 24। ये इधर जाएगा, सब्ट्रैक्शन माइनस में जाएगा, 3 और 4 7y हो गया, और ये भी माइनस होगा और 24 भी माइनस होगा, तो दोनों ऐड होंगे और ऐड होकर कितना आ गया माइनस 35, माइनस से माइनस कैंसिल, 7 5 times y is equals to कितना आया, y की वैल्यू हमारी निकल के आ गई y is equals to 5। अब y की वैल्यू निकल के आई है, इसे इक्वेशन 3 में पुट करेंगे, पुट इन इक्वेशन 3। Y की वैल्यू जब हम इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो x is equals to क्या आ जाएगा 11 माइनस 3 इंटू 5 अपॉन 2, 3 पंचे 15, 11 माइनस 15 बटे 2 minus 4 upon 2, that is 2 2 जा 4। तो x is equals to कितना आ गया माइनस 2। अब देखिए, अब आप लोगों के लिए पास y की वैल्यू भी है, x की वैल्यू, और आपको एक इक्वेशन गिवन है y is equals to mx plus 3, जिसमें आपको m की वैल्यू फाइंड करनी है। तो सिंपल Put the values of x and y to find the value of m। चलिए पुट करते हैं। Y की वैल्यू कितनी, y is equals to mx plus 3 given है। Y की value 5 is equals to m into minus 2 plus 3, ये इधर आके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, 5 minus 3 is equals to minus 2m, ये 2 आया is equals to minus 2m, m की वैल्यू कितनी आ गई, 2 से 2 कैंसिल, -1। तो हमारे m की वैल्यू कितनी फाइंड आउट होके आ गई, -1। I think clear होगा आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर 1 और 2 में आप लोगों को इक्वेशंस गिवन थी सीधा सीधा। अभी आप लोगों को इक्वेशंस नहीं गिवन है, कुछ स्टेटमेंट्स गिवन है, वो स्टेटमेंट्स आपको पढ़ के पहले इक्वेशन बनानी है और फिर इक्वेशन सॉल्व करनी है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3 का फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है। The difference between two numbers is 26 and one number is 3 times the other. तो दो नंबर हैं जिनका डिफरेंस आपको गिवन है और उन दोनों के बीच में एक रिलेशन आपको गिवन है। तो किस तरह से सॉल्व करेंगे, सबसे पहले हम एज्यूम करेंगे दोनों numbers. Let numbers are x and y। दो नंबर है, दोनों का डिफरेंस है, तो दो नंबर हमने x और y assume कर लिया। तो कंडीशन 1 क्या कह रही है, according to condition 1 x minus y is equals to 26, पहली कंडीशन गिवन है। चलिए इक्वेशन नंबर 1 बन गई आपकी। Now according to condition 2, condition 2 में क्या कह रहा है, कंडीशन 2 में कह रहा है that one number is 3 times the other number, मतलब एक नंबर दूसरे का 3 गुना है। अगर मैं x और y को इक्वेट करूं, अब यहाँ पे देखिएगा मैंने x minus Y किया है तो इसका मतलब मेरा x बड़ा है और y छोटा है। ठीक है, x बड़ा है y छोटा, तो अगर मैं इन दोनों को इक्वल करना चाह रही हूँ तो छोटे वाले में 3 की मल्टीप्लाई करूंगी, बड़े में नहीं करूंगी क्योंकि मुझे इक्वल करने हैं। तो x is equals to 3y, ये आपको सीधा सीधा दूसरी इक्वेशन मिल गई। substitution method है, सिंपल है, एक वेरिएबल की वैल्यू आपको सीधा सीधा गिवन है and you will put it in equation 1। So let's put this value in equation 1। तो चलिए रखते हैं x is equals to 3y यहाँ पे रखा तो 3y minus y is equals to 26, तो 2y is equals to 26 and y is equals to 26/2 is equals to 13। y की वैल्यू निकल के आ गई, y की वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो x is equals to कितना आ गया, 3 into 13, x is equals to 39। तो हमारे दो नंबर्स क्या क्या आ गए, 39 एंड 13। ठीक है, I think clear होगा आप लोगों को। चलिए इसका सेकंड पार्ट देख लेते हैं। सिंपल क्वेश्चन था, कुछ भी नहीं था क्वेश्चन में।
तो डरना घबराना बिल्कुल नहीं है, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजीली हो जाएंगे। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, the larger of two supplementary angles exceed the smaller by 18 degree। अब आते हैं सप्लीमेंट्री, दो तरह के एंगल्स होते हैं, सप्लीमेंट्री एंगल्स और कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। सप्लीमेंट्री एंगल्स वो एंगल्स होते हैं जिनका समीशन जो होता है वो 180 डिग्री होता है। जिन दो एंगल्स का सम क्या होगा, 180 डिग्री होगा। और कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स वो एंगल्स होंगे जिन दो एंगल्स का सम 90 डिग्री होगा। यहाँ पे सप्लीमेंट्री की बात है, तो let angles is equals to x और y। अभी आपको कंडीशन 1 क्या गिवन है, x plus y is equals to 180, क्योंकि आपको कह दिया कि सप्लीमेंट्री, इसने आपको यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए किया है कि सप्लीमेंट्री एंगल दे दिया और आप समझोगे कि क्या है सप्लीमेंट्री, कुछ नहीं है, दोनों का सम 180 डिग्री है। ठीक है, इक्वेशन 1। और कंडीशन 2 क्या कह रही है, कंडीशन 2 कह रही है कि एक जो एंगल है वो दूसरे एंगल से 18 डिग्री छोटा है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या मतलब निकला, इसका मतलब निकला कि दोनों का जो सब्ट्रैक्शन है, अगर हम दोनों को एक दूसरे से सब्ट्रैक्ट करते हैं या दोनों को एक दूसरे से माइनस करते हैं तो जो वैल्यू आएगी वो 18 डिग्री आएगी। ठीक है, that means x minus y is equals to कितना होगा, 18। अगर मैं दोनों में से घटाऊंगी, अगर मैं बड़े नंबर में से छोटे नंबर को घटाऊंगी तो 18 का ही तो डिफरेंस है, यही तो उसने कहा है। ठीक है, चलिए, तो ये आ गई इक्वेशन नंबर 2, दोनों को सॉल्व कर लेंगे। सीधी सीधी इक्वेशन है, कुछ भी नहीं है। यहाँ से x is equals to equation 1 solve करेंगे, x is equals to 180 minus y put करेंगे इक्वेशन 2 में, तो क्या आ गया, 180 minus y minus y is equals to 18, minus y minus y कितना आ गया, 2y is equals to, ये इधर जाके सब्ट्रैक्ट होगा, माइनस 180 प्लस 18 y minus 2y is equals to minus 18 घटेगा तो कितना आएगा, 162, माइनस से minus cancel, y is equals to 81 degree। Y is equals to कितना आ गया, 81 डिग्री। जब y is equals to 81 है तो x is equals to कितना होगा, x is equals to कितना था, 180 माइनस y, तो 180 minus y that is 180 minus 81 that is 99 degree.
ठीक है, चलिए जी, I think clear है आप लोगों को। थर्ड क्वेश्चन में क्या कह रहा है, The coach of a cricket team buys 7 bats and 6 balls for rupees 3800 and later she buys 3 bats and 5 balls for rupees 1750. Find the cost of each bat and ball, each ball. So let cost of one bat is equals to x and cost of one ball is equals to y. ठीक है जी, ये हमने अज्यूम कर लिया कि एक बैट की कीमत जो है वो x है और एक बॉल की कीमत क्या है, y rupees है। ठीक है, इतने रुपीज है। अब वो क्या कह रहा है कि उसने क्या किया, पहले बार में 7 बैट्स और 6 बॉल्स खरीदी, तो that means condition 1 में क्या कह रहा है, 7 बैट्स यानी कि 7 × 8, एक बैट की कीमत गुना 7 बैट की कीमत हो गई, ठीक है, प्लस 8 बॉल्स। ठीक है, यही तो कहा है 7 बैट्स एंड 6 बॉल्स, तो 6 बॉल्स हो गई is equals to 3800। Equation number 1 बन गई। सिमिलरली कंडीशन 2 में क्या कह रहा है, कंडीशन 2 में क्या रहा है, she buys 3 bats and 5 balls, तो क्या होगा, 3 bats and 5 balls in 1750। Equation number 2, simple equation है, सेम तरीके से सॉल्व करेंगे। चलिए तो सॉल्व करते हैं, इक्वेशन 1 को सॉल्व करेंगे तो 7x is equals to 3800 minus 6y, that is x is equals to 3800 minus 6y upon 7. Put it in equation 2. Equation 2 में जब हम x की वैल्यू रखेंगे तो क्या आएगी, 3 into 3800 minus 6y upon 7 plus 5y is equals to 750। चलिए अब इसे सॉल्व करेंगे, किस तरह से करेंगे, वैसे ही करेंगे, पूरा खोल के करेंगे और कैसे करेंगे, 3 8 24, 3 3 9 माइनस 7 6 18 बटे 7 प्लस 5y is equals to 1750। यहाँ से 7 LCM आएगा, ऊपर कर लेते हैं, चलो यहाँ कर लेते हैं, 11,400 माइनस 18y plus 5y 17 आ गया is equals to 1750। 7 के ये 11,400 ऐसे ही रहा, माइनस 18y ऐसे ही रहा, प्लस 7 पंजे 35 is equals to 1750। चलिए इसे सॉल्व करेंगे तो ये 11,400 ऐसे ही रहा, 18 गया 35 में से, 17 minus 17 plus 17y is equals to 1750 गुना 7। इसे उधर ले जाके सब्ट्रैक्ट करेंगे, 17y is equals to 1750 Guna 7 minus 11,400। 17y is equals to subtract करेंगे 0 5 8, तो y is equals to 17 पंजे 85, 50 आ गया। Y की वैल्यू कितनी आ गई? 50। Y की वैल्यू 50 आई। इसे आप किस में पुट करेंगे? X की वैल्यू में, जो हमारी x की वैल्यू निकल के आई थी। तो y is equals to, sorry x is equals to 3800 minus 6 Guna 50 बटे 7 is equals to 3800 minus 6 पंजे 30, 300 बटे 7। इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे 3500 आएगा बटे 7 is equals to 500। ठीक है, तो हमारा यहाँ पे क्या आया, यहाँ पे आप लास्ट में लिख देंगे answer that cost of one bat is 500 rupees and cost of one ball is 50 rupees. Okay, I think clear होगा आप लोगों को। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसी का सिर्फ सॉल्व करते जाना है, कुछ नहीं करना है, कॉम्प्लिकेट नहीं करना है, परेशान नहीं होना है। जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना इजीली क्वेश्चन होता चला जाएगा। चलिए फिफ्थ पार्ट देख लेते हैं, फोर्थ पार्ट। चलिए फोर्थ पार्ट में क्या कह रहा है? हाँ जी, तो फोर्थ पार्ट में कह रहा है the taxi charges in a city consist of a fixed charge together with the charges of for the distance covered. Sorry, fourth part में क्या कह रहा है, the taxi charges in a city consist of a fixed charge together with the charge for the distance covered. For a distance of 10 kilometer, the charge paid is rupees 105, and for a journey of 15 kilometer, the charge paid is rupees 155. What are the fixed charges and the charges per kilometer? How much does a person have to pay for traveling a distance of 25 kilometer?
अब क्वेश्चन यहाँ पे थोड़ा सा समझने वाला है। एक टैक्सी ड्राइवर है, ठीक है, तो टैक्सी ड्राइवर क्या कर रहा है कि टैक्सी ड्राइवर जो चार्जेस ले रहा है एक फिक्स चार्ज ले रहा है। सपोज आपको कहीं जाना है तो वो 50 रुपये तो लेगा ही लेगा, प्लस जितने किलोमीटर वो आपको लेके जाएगा उतने के वो चार्जेस करेगा कि 10 रुपीज़ पर किलोमीटर, 12 रुपीज़ पर किलोमीटर, जितना भी लेगा। ये इस क्वेश्चन में कह रहा है। तो हमें यहाँ पे दो चीज़ें एज्यूम करनी है, that let fixed charge is equals to x rupees. Fixed charge क्या है, x rupees है, ठीक है, and charge per kilometre is equals to y rupees, ठीक है जी। तो कंडीशन वन में क्या कह रहा है, कंडीशन वन में कह रहा है that for a distance of 10 kilometre, total distance कितनी है 10 kilometre, the charge paid is rupees 105, 105 रुपये है। तो फिक्स चार्ज तो एज it is रहा, जितना है उतना देना ही देना है, प्लस कितने किलोमीटर, 10 किलोमीटर, 10 किलोमीटर के लिए पर किलोमीटर कितना देना है, वाई रुपीज देना है। That means 10 into y is equals to 105। Question number 1 बन गई। सिमिलरली कंडीशन 2 देखेंगे, कुछ नहीं है, इजी है। इसमें फिक्स चार्ज तो जितना है उतना ही रहेगा, प्लस कितने किलोमीटर गया इस बार, वो 15 किलोमीटर गया तो 15 वाई हो गया is equals to 100। Equation number 2 हो गई। दोनों को सॉल्व करेंगे, इक्वेशन 1 सॉल्व करते हैं। इक्वेशन 1 सब सॉल्व करेंगे तो x is equals to कितना आएगा, 105 minus 10y। Put it in equation 2। Equation 2 में पुट करेंगे तो क्या आएगा, 105 minus 10y plus 15y is equals to 155। ये इधर जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ये दोनों भी सब्ट्रैक्ट होंगे, 15 में से 10 सब्ट्रैक्ट हुआ, 5y is equals to, ये उधर जाके गया तो 50, तो y is equals to कितना है, क्या क्या ले रहा है वो जो वेरिएबल चार्ज है, y ले रहा है वो 10 रुपीज़ पर किलोमीटर, हर किलोमीटर का कितना ले रहा है, 10 रुपया। तो फिक्स चार्ज कितना आएगा, फिक्स चार्ज इक्वेशन 3 से निकालेंगे, x is equals to 105 minus 10 Guna 10, 10 250, 105 minus 100 is equals to 5 rupees.
तो यहाँ से हमारा कितना आया कि फिक्स चार्ज तो ले रहा है वो 5 रुपया और वेरिएबल चार्ज कितना ले रहा है 10 रुपये पर किलोमीटर। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, इसी क्वेश्चन में एक चीज और पूछ रहा है। इस क्वेश्चन में पूछ रहा है दैट अगर वो 25 किलोमीटर गया तो क्या कॉस्ट होगी। तो फाइंड करते हैं कॉस्ट फॉर 25 किलोमीटर। ठीक है, तो फिक्स चार्ज तो फिक्स चार्ज आएगा, x plus 25 kilometre गया किस चार्ज से, y rupees पर किलोमीटर से, is equals to x कितना निकल के आया था हमारा 5 रुपये प्लस y कितना निकल के आया था 10 रुपये, तो 25 गुना 10 250, ये कितना आ गया 255, 255 रुपीज़ ये आपको चार्जेस देने पड़ेंगे। ठीक है, चलिए फिफ्थ क्वेश्चन में कह रहा है a fraction become 9/11 if 2 is added to both the numerator and the denominator. If 3 is added to both the numerator and the denominator, it becomes 5/6. Find the fraction. एक फ्रैक्शनल नंबर है तो ऑब्वियसली हम एज्यूम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर। तो पहले एज्यूम कर लेते हैं, let numerator is equals to x and denominator is equals to y। ये x हो गया, ये y हो गया, तो फ्रैक्शन क्या हो जाएगा हमारा x upon y, numerator upon denominator fraction होता है। तो उसने कंडीशन 1 में क्या बोला है, in condition 1 it is saying that if 2 is added to both, दोनों में दो अगर हम ऐड करें न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी, that means x plus 2 upon y में भी कितना ऐड किया 2, तो हमारा जो फ्रैक्शन है वो 9/11 बन गया। समझ में आ रही है बात, क्या बन गया 9/11। इसे थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, ये 11 इधर आ जाएगा, 11x plus 22 is equals to 9y plus 18, तो ये 11x minus 9y is equals to minus 4। ठीक है, ये आ गया इक्वेशन नंबर 1। तो कंडीशन 2 देखते हैं। कंडीशन 2 में क्या कह रहा है, if we added 3 to both numerator and denominator it becomes 5/6। अब की बार क्या ऐड किया है, 3 ऐड किया है, तो हमारा न्यूमरेटर, हमारा फ्रैक्शन क्या बन गया 5/6। ठीक है जी, चलिए तो इसे भी थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। 6x plus 18 और इसकी इधर मल्टीप्लाई करेंगे equals to 5y plus 15, इसे इधर ले आते हैं, उसे इधर ले जाएंगे, 6x minus 5y is equals to minus 3। ये हो गई इक्वेशन नंबर 2। चलिए जी इक्वेशन 1 सॉल्व कर लेते हैं।
तो जब आप यहाँ से सॉल्व करेंगे इक्वेशन 1 तो 11x is equals to -4 plus 9y, that is x is equals to -4 plus 9y upon 11। ये आ गई आपकी x की वैल्यू। इसे हम किस में पुट करेंगे, इक्वेशन 2 में। चलिए रखिए, क्या है 6 into -4 plus 9y upon 11 minus 5y is equals to -3। ठीक है जी, इसमें रखा 6 इंटू एक्स की वैल्यू ये रखी -4 plus 9y upon 11 minus 5y as it is minus 3 as it is. Apply करेंगे 24/11 96 54/11 minus 5y equals to -3। 11 LCM आएगा तो -24 प्लस 54 माइनस 55 y is equals to -3। ठीक है जी, चलिए इसे सॉल्व कर लेते हैं। 54 और 55 सब्ट्रैक्ट होगा जब 55 में से, तो ये तो माइनस वाई आ गया सीधा, और ये 11 उधर चला जाएगा, -24 minus y is equals to -33। ये 24 उधर जाएगा तो प्लस में जाएगा, -33 प्लस 24। तो जब आप इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा, -9 आएगा, माइनस से minus cancel, y is equals to कितना आ गया, 9। Y की वैल्यू आ गई, x की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो x is equals to -4 plus 9 into 9 upon 11, 81, 81 में से 4 सब्ट्रैक्ट हुए तो कितना आया, 77 अपॉन 11 प्लस ये आएगा is equals to 7। X की वैल्यू 7 आ गई, y की वैल्यू 9 आ गई, तो हमारा फ्रैक्शन क्या आ गया, आंसर तो हमें फ्रैक्शन बताना है ना, फ्रैक्शन क्या है, तो फ्रैक्शन आ गया, कौन सा था हमारा न्यूमरेटर, न्यूमरेटर था x और डिनोमिनेटर था y, that is हमारा फ्रैक्शन क्या आ गया, x upon y, that is 7 upon 9। I think clear हो। चलिए तो लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इस एक्सरसाइज का। लास्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 5 years hence the age of Jacob will be 3 times that of his son. 5 years ago Jacob's age was 7 times that of his son. What are their present ages? अब देखिए यहाँ पे दो एजेस गिवन है, जैकब की और 5 इयर्स हेंस का मतलब 5 साल बाद, ठीक है, और 5 इयर्स एगो मतलब 5 साल पहले। तो दोनों कंडीशन में हमें क्या करना है, एक में हमें 5 साल आगे जाना है और एक में हमें 5 साल बैक जाना है। कैसे करना है, let Jacob's age is equals to x years, और जैकब की किसकी है, सन की एज, तो son's age is equals to y year। तो कंडीशन 1 में क्या कह रहा है, कंडीशन 1 में कह रहा है that 5 years hence, 5 years hence means 5 साल बाद, ठीक है। तो आफ्टर 5 year Jacob की एज क्या हो जाएगी, x plus 5 हो जाएगी, ठीक है जी। तो ये हो गई x plus 5 years। Similarly after 5 years son की एज क्या हो जाएगी, y plus 5 year, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है कि जैकब की एज सन के एज की 3 टाइम्स होगी 5 इयर्स बाद। That means x plus 5 is equals to, अगर मैं y plus 5 करूं तो जैकब की एज होगी सन की एज की। तो अगर मुझे इन दोनों को इक्वल करना है that means मुझे किस में मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, सन की एज में, which will be 3 times. तो ये हमारी इक्वेशन नंबर 1 बन जाएगी, x plus 5 is equals to 3y plus 15, that is x is equals to 3y, इधर जाएगा तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा 5 15 में से 10। इक्वेशन नंबर बन गई 1। यहाँ पे मैंने सीधा x की वैल्यू ही फाइंड आउट कर ली। सो कंडीशन 2 में क्या कह रहा है that before 5 years, 5 साल पहले जैकब एज वॉज कितनी हो जाएगी, यहाँ पे x plus 5 थी तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, x minus 5 year. And similarly before 5 year son age was y minus 5 year. Clear है, सन की एज कितनी हो जाएगी, y minus 5 year. अब क्या कह रहा है दोनों में कंडीशन क्या कह रहा है दैट 5 साल पहले जो जैकब की एज थी x minus 5 जो थी वो y minus 5 का 7 टाइम्स थी। ये 7 टाइम्स थी तो हम इसमें 7 की मल्टीप्लाई करेंगे, तो इसमें हम 7 की मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारी आ जाएगी इक्वेशन नंबर 2। तो x minus 5 is equals to 7y minus 7 5 जा 35, ठीक है जी। इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आएगा x is equals to 7y minus 35 और ये माइनस y इधर जाके प्लस 5 हो जाएगा, that is 7y minus 30, equation number 2। तो हमें क्या करना है, देखिए अब हमारा x की वैल्यू इक्वेशन 1 में ऑलरेडी है तो हम इसे सब्सटीट्यूट कर सकते हैं इक्वेशन 2, ठीक है। So putting the Value of x from equation 1. Equation 1 से x की वैल्यू इसमें पुट करेंगे। X की वैल्यू क्या है, 3y plus 10 है। So 3y plus 10 is equals to 7y minus 30। इसे सॉल्व करेंगे, ये इधर लेके आएंगे तो 3y minus 7y is equals to 30 minus 30 and minus 10, that is minus 4y is equals to minus 40, minus से minus cancel, y is equals to 4 10 जा 40। तो जो सन की एज है वो कितनी है प्रेजेंट एज, 10 ईयर्स। ठीक है जी। जब y जो 10 है तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, 1 में पुट कर देंगे हम y की value. So put in equation 1, 1 2 किसी में भी रख सकते हो आप y की वैल्यू निकालने के लिए, x की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए। X is equals to 3 into 10 plus 10, तो कितना आ गया, 40 years. So x is equals to 40 years. That means हमारा क्या आ गया, net Jacob's age is 40 years and son's age is 10 years. Thank you.